बिस्मिल्ला रह्मान ररहीम असलाम अलेकम to all students, welcome in the class of computer science. Students, हम लास्ट लेक्चर में data communications related topics को discuss कर रहे हैं, तो आज हमारा data communications related ही next topic है, तो आज हम this topic को discuss करने वाले हैं, that is called the data transmission modes. The way, के आप different ways में अपने data को transfer कर सकने हैं. अब वो हमारे पास कौन-कौन से ways हैं कि हम अपने data को transfer कर सकते हैं there are three different ways to transfer data from one place to another place, from source to destination, from sender to receiver हमारे पास तीन ways में हम अपने data को transfer कर सकते हैं and these ways are called data transmission modes उसमें हमारे पास जो सबसे first वाला mode है students वो है simplex mode in simplex mode data can flow in one direction कि आपका data सिर्फ एक direction में move कर सकता है वो second मतलब वापिस वहां से data नहीं आ सकता ये बिलकुल ऐसे ही है जैसे कभी आपने कभी ऐसे road पे गए हूँ जिस पे लिखा हो one way traffic कि कोई ऐसी street, कोई ऐसा road जिसमें से सिर्फ traffic enter हो सकती है उसमें से वापिस नहीं आ सकती ये simplex mode भी बिलकुल ऐसे ही है अगर आप इसकी picture देखें तो ये आपको नजर आ रहा है कि ये computer A से या इस device A से B की तरफ आपका data move कर रहा है लेकिन वापिस ये move नहीं कर सकता है only in one direction इसकी example हमारे पस क्या हो सकती है for example lenght % of your TV है तो वो देखें वो continuously आपका data receive कर रहा है आपका radio है तो वो भी continuously आपका data receive कर रहा है तो उससे वापिस आपका data कभी move नहीं करता radio से भी वापिस आपका data कभी भी move नहीं करता तो only one direction में जो आपकी movement of data है that is called simplex mode हमारे पर second इसकी फार्म है half duplex mode data can flow in both direction हमारा जो half duplex है इसमें दोनु साइड्स पे हमारा data move कर सकता है but not at the same time एक वकत में हम move नहीं कर सकते या तो data जा रहा है और अगर data नहीं जा रहा तो data आ रहा है not at the same time दोनु काम एकठे नहीं हो सकते ये बिलकुल ऐसे ही ऐसा road जिसमें एक वकत में से एक ही गाड़ी गुजर सकती हो तो जो दूसरी साइड वाली ट्राफिक है उसको हम stop करवाएंगे तो एक साइड की ट्राफिक गुजरेगी फिर हम उस साइड की ट्राफिक को stop करवाएंगे तो दूसरी साइड वाली आपकी ट्राफिक गुजरेगी इसकी एक्जम्पल बिलकुल ऐसे ही है फ्यू यर अगो हमारा वो जो चनाब रिवर का ब्रिज है जब हम जंग जाते थे तो वहाँ पे जो गाडियां हैं वो ट्रेन वाले ब्रिज से गुजरती थी तो उसमें ये था कि एक वक्त में एक गाड़ी गुजर सकती थी तो वहाँ पे ट्राफिक पुलीस की ड्यूटी होती थी जो क्या करते थे के एक साइड की ट्राफिक को रोक के दूसरे साइड की ट्राफिक को गुजरते थे फिर इस साइड वाली ट्राफिक को रोक के इस साइड वाली जो गाड़ियां उनको गुजरते थे तो that is an example of half duplex mode अगर आप इसकी picture देखे तो यहां पर device A से device B की तरफ आपका data move कर रहा है और वापिस भी आ रहा है लिकन यहां पर मैंने यह T1 और T2 लिखा है ताके आप यह ना समझें कि यह दोनु कायम at the same time हो रहे हैं same time नहीं हो रहे हैं यह T1 पहले time में data B side पर move कर रहा है और T time 2 पर आपका data A side पर move कर रहा है data can flow in both direction but not at the same time that's why the speed of half duplex mode is slow इसी वजह से यह इस mode की speed आपकी slow होती है for example आप internet use कर रहे होते हैं www.google.com लिखते हैं और उसके साथ ही कोई एक नई website आप open कर लेते हैं तो आप देखें जब तक वो एक site open नहीं होती है वो अगला action perform नहीं होता या इसकी एक और example आपका wireless system है कभी आप TV देख रहे हैं या कोई drama या movie देख रहे हैं तो उसमें forces वालों को अगर कभी बात करते होए wireless पे आप सुनें तो वो हर बात को complete करने के बाद over बोलते हैं उसका मतलब यह होता है के मेरी बात खतम होगी है अब आप बात करें तो फिर जो दूसरी side पे जो शखस बात कर रहा होता है वो अपनी बात करता है और बात के end पे over बोलता है उसका मतलब यह है कि मेरी बात खतम होगी अब आप बात करें अगर वो दोनों लोग इकठा बोलना शुरू कर दें तो कलाइन होगी दोनों को बात समझ नहीं आएगी तो इन हाफ डुपलेक्स हम सेंड भी कर सकते हैं रसीव भी कर सकते हैं हमारा डेटा बोलना शुरू करता है त Hy. loc JENN, तो अपा, इसकी एक वखतम आभी रहा है के एक ही वकित में डेटा आ भी रहा है जा भी रहा है और इसकी एकड्येंपल आपका जो पृटिस्यल फोन हैज आपका जो मोबाइल फोन है आप मुबाइल पे इदर से भी बोले जा रहे हैं और दूसरे साइट से दूसरा शक्स जो है वो भी बोले जा रहे है तो दूनों की आवाज जो है वो आ रही है ठीक है कलाइजन नहीं हो रहा बोर डारेक्शन में डेटा आपका मुव कर रहा है पीटीसे अलफॉन भी बिल्कुल ऐसे ही है तो इन फुल डप्लेक्स हमारा जो डेटा ट्रेवल कर सकता है इन बोर डारेक्शन अड़ दे सेम टाइम तो यह हमारे कमिनिकेशन के डिफरेंट मोड्स हैं और यह डिफरेंट जगा पे यह अप्लाय होते हैं हमने इनकी डिफरेंट एग्जेम्पल्स देखी जो कॉमन लाइफ में हम कहां पहां पे किन एरियास में इनको यूज करते हैं तो इन्शालला डेटा केमिनिकेशन के नेक्स लेक्शर के साथ इन्शालला हाजर होंगे तब तक के लिए इजाज़ थैंक यू अल्ला हाफिस